हम सबको पता है कि goods guard को electricity नहीं दी जाती लेकिन आपने कभी सोचा है कि goods guard cabin में solar panels क्यों नहीं लगाये जाते अगर solar लग जाये तो इनको तपती गड़्मी में बिना light और पंके के तो नहीं रहना पड़ेगा ना अजात बना के लगते आप लेकिन रेल्वेस ऐसा चाहती नहीं है क्यों आईए बताता हूँ पहली बात ही solar panels को लगवाने में रेल्वेस का अच्छा खासा खर्चा होगा और उपर से extreme weather conditions के होजे से इनको maintenance का भी खर्चा अलग से लगेगा दूसरा बात यह है कि mainly brake when guards के रहने और देकिंग के लिए ही यूज होती है रेल्वेस के according goods guard को light और walkie talkie की ही जुरुत होती है जो की battery पे भी चल सकती है तो वो क्यों पैसा खर्चा करना जाएगी